हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel electrical hub में। दोस्तों, यहाँ पे मेरी बहुत टाइम से एक हफ्ता हो गया करीब वीडियो नहीं आ रही थी। थोड़ा मैं बिजी था किसी काम पे, इस वजह से मेरी वीडियो नहीं आ पा रही थी। अभी भी शायद कुछ टाइम तक ऐसा ही चले, लेकिन मैं कोशिश करूँगा रेगुलर वीडियो अपलोड करने की। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो इंडक्शन था उसकी जो हमारे सीरीज चल रहे थे इंडक्शन रिपेयरिंग की पीसीबी का फुल कोर्स, तो यहाँ पे जो इसका अगला पार्ट बना रहा हूँ। इसको मैं ज़्यादा लंबा नहीं बना रहा हूँ और इसमें कुछ ऐसा हार्डली नहीं बताऊँगा। इसमें मैं एकदम सिंपली यहाँ पे जो ये हमारे तीन capacitor हैं इसके बारे में मैं यहाँ पे इस पर आपको बताऊँगा कि ये capacitor हमारे कहाँ पे लगे होते हैं, वो आप यहाँ पे से देख सकोगे। कि यहाँ पे हमारे ये capacitor कहाँ पे लगे हुए हैं और कितनी इनकी वैल्यू होती है। क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं, ये यहाँ पे आपको तीन तरह के यहाँ पे capacitor देखने को मिलेंगे। तो एक एक करके इसकी बात करेंगे और इनकी वैल्यू के बारे में भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। छोटा सा वीडियो होने वाला है, अगर आपको मालूम है तो स्किप कर सकते हैं, वरना इसको पूरा वॉच करें। कुछ ना कुछ छोटे से ही काफ़ी आगे जो नए हैं हमारे फ्रेश हैं सब्सक्राइबर, क्योंकि मेरे इस टाइम पे मैं वीडियो अपलोड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो मेरे व्यूवर हैं, सब्सक्राइबर हैं, वो काफ़ी अच्छे इंक्रीज हो रहे हैं। तो इससे पता चल रहा है कि मेरी वीडियो को काफ़ी लोग वॉच कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे छोटी सी जानकारी देना चाह रहा हूँ, अगर आपको मालूम है तो आप स्किप कर लें, वरना जो नए हैं वो बने रहें, बहुत कुछ आपको इसमें समझने को मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये है बॉक्स टाइप capacitor. तो यहाँ पे कुछ capacitor तो हमारे सेम ही हैं, लेकिन कुछ capacitor इसमें अलग भी हैं, उसको मैं यहाँ पे नज़दीक से दिखाता हूँ। पहले देख लेते हैं कि जो ये capacitor है, ये ये capacitor दोस्तों जो हमारी एसी इन होती है, ये इसी के पैरेलल पर लगा हुआ है। जो एसी में फ्लक्चुएशन आता है उसको कंट्रोल करता है ये capacitor इनपुट पे। इसकी एक लेग यहाँ लगी है, एक लेग यहाँ लगी है। इस capacitor को आप उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हैं, इसमें कोई भी माइनस प्लस या पोल नहीं होता है। जैसा कि इस वाले capacitor में देख सकते हैं, ये हिस्सा हमारा निगेटिव होता है और अगला हिस्सा इसका पॉजिटिव होता है। तो ये होते हैं हमारे पोलराइड capacitor, इसमें पोल होते हैं निगेटिव पॉजिटिव, और ये होते हैं नॉन पोलराइड, इसमें कोई पोल नहीं होता। आप यहाँ का इधर भी लगा सकते हैं, पलटा के भी लगा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तीनों में से कैसे भी लगाएं। जिस तरीके से हमारे फैनों में लगता है, तो असल में जो नॉन पोलराइड capacitor होते हैं वो आपको एसी में ही देखने को मिलेंगे ज़्यादातर।
जो एसी सप्लाइयाँ होती हैं, वहाँ पे जो capacitor यूज़ करे होते हैं, ज़्यादातर में क्या होता है, नॉन पोलराइड capacitor ही यूज़ होते हैं। और जो डीसी में आपका capacitor लगता है, वो होता है पोलराइड capacitor. उसमें आपको पोल देखने को मिलेगा, लेकिन डीसी में आपको नॉन पोलराइड भी capacitor देखने को मिलेगा। जो जो एसएमडी में आता है आपको इसके अगर पीछे हो, जैसे ये है ये ये आपका नॉन पोलराइड capacitor है ये सारे, इनके कोई पोल नहीं है, आप कैसी भी पलट के इसको लगा सकते हैं। ये एसएमडी साइज़ हो गया। अब यहाँ पे देख सकते हैं, इसकी अगर हम वैल्यू की बात करें, अगर आपको दिख रही हो तो यहाँ पे देख सकते हैं टू यू एफ़ दो सौ पिछहत्तर वोल्ट एसी ये वोल्ट है, ये एसी है, दो सौ पिछहत्तर। यानी दो यू एफ़ का यहाँ पे एक capacitor है और दो सौ पिछहत्तर वोल्ट मैक्सिमम पे ये यूज़ किया जा सकता है और यहाँ पे एसी वोल्टेज पे ये लगेगा, उसका सिंबल भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो जो एसी इन होती है उसके साथ ये capacitor यहाँ पे लगा हुआ है। जो पहला capacitor है, ये बॉक्स टाइप के हैं जो वो लगे हैं। ये दोनों बॉक्स टाइप है, ये थोड़ा इसको भी बॉक्स टाइप कह सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन शेप इसका थोड़ा चेंज है। अब यहाँ पर आती है जो सेकंड capacitor होता है, ये क्या कहाँ पर लगा होता है। तो जब हम इसकी वैल्यू देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इसकी वैल्यू लिखी हुई है फाइव यू एफ़ चार सौ वोल्ट। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू लिखी हुई है दोस्तों फाइव यू एफ़ चार सौ वोल्ट। तो जो ये capacitor होता है ये लगा होता है दोस्तों जो हमारी डीसी होती है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ से जो एसी होता है इस capacitor के थ्रू हमारा जाता है ये बीच वाली लैगों में, यहाँ पर चला गया। लेकिन इस वोल्टेज को बूस्टअप जो एसी से डीसी बनेगा, जो ब्रिज है, ब्रिज में जब डीसी बनेगा तो इस पर ये capacitor आपका लगा हुआ होता है। जैसे ये है ब्रिज की दो लेग है एसी की, यहाँ पे देख सकते हैं एसी आया, यहाँ पे हमारा वो वाला capacitor लगा हुआ है एसी पे, और ये दोनों लेग चले गई ये बीच वाले पे, ये यहाँ से यहाँ, और उसके बाद ये आया आपका डीसी बन गया। ये यहाँ से कॉइल लगी हुई है, यहाँ पे देख सकते हैं ये यहाँ से इधर आ गई कॉइल, इस तरीके से ये ये जो कॉइल है ये यहाँ से आ गई यहाँ, और जो ये capacitor लगा है वो ये है, इसकी लैग हमारी एक ये है और एक ये है। डीसी जो हमारे 350 300 वोल्ट होते हैं जो, उसको स्टेबल बनाए रखने के लिए यहाँ पे ये capacitor लगा हुआ है, यहाँ पे ये देख सकते हैं।
जैसे हमारा जो हमारी इसमें दो सप्लाइयाँ होती हैं, एक हमारी जैसे ये लगी है आपकी 300 350 वोल्ट को स्टेबल बनाने के लिए, लेकिन जो यहाँ के लिए गई है सर्किट उसको ये बनाता है। यहाँ पे ये देख सकते हैं दूसरा capacitor लगा होता है, ये पाँच यूएफ का लगा होता है, 400 वोल्ट का यहाँ पे ये यूज किया होता है। अब जो ये तीसरा capacitor है ये थोड़ा अलग है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। इसका अगर हम कहाँ पे लगता है इसको देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों कॉइल के टर्मिनल है। जो हमारी कॉइल होती है उसमें जो मैग्नेट फील्ड जनरेट करके किसी भी जो बर्तन होता है उसको हीट कर देता है। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं दो कनेक्टर हैं उस कॉइल के, उसी कनेक्टर पे ये लगा हुआ है पैलर पे। तो उसके वोल्टेजों को स्टेबल रखने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं बूस्टअप देने के लिए जो इसका वैल्यू है point three three U F, यानी zero point three three U F यहाँ पे इसकी वैल्यू है। और अगर हम यहाँ पे देख सकते हैं ये वोल्टेज 630 है, एसी वोल्टेज है, और यहाँ पे 50 किलो हर्ट्ज जो इसकी फ्रीक्वेंसी होगी दोस्तों वो क्या होगी, 50 किलो हर्ट्ज पे ये यूज किया जाएगा। इसलिए ये capacitor अलग है, यहाँ पे आप ऐसा capacitor नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि जो नॉर्मली ये capacitor होते हैं इनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो होती है 50 हर्ट्ज। जो यहाँ पे है वो फ्रीक्वेंसी है 50 किलो हर्ट्ज है यहाँ पे फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो आपको अब पता चल गया होगा कि जो हमारा ये capacitor होता है ये एसी इन पे लगा होता है, इसका काम होता है कि जो फ्लक्चुएशन आता है उसको स्टेबल रखना। और जो सेकंड वाला capacitor होता है वो हमारा जो डीसी बनती है ब्रिज के बाद उस वोल्टेज को स्टेबल रखता है। और जो थर्ड है, थर्ड वाला क्या करता है, ये हमारा जो कॉइल होती है कॉइल के पैलर पर लगा हुआ होता है, जब ये फ्रीक्वेंसी पे कॉइल पे जनरेट होती है फ्रीक्वेंसी, उस फ्रीक्वेंसी को स्टेबल रखना, बूस्ट करने का काम ये वाला capacitor करता है। यहाँ पे ये देख सकते हैं। अगर ये capacitor आपका वीक हो जा-, हो जाएगा तो आपकी हीटिंग में प्रॉब्लम आ सकती है, हीटिंग कम होगी या नहीं होगी, ऐसी कई समस्याएं इसमें आ सकती हैं। कई बार ये capacitor भी आपके फूले हुए होते हैं नीचे से, अगर हीटिंग की प्रॉब्लम आ रही है इसको निकाल के ही कंफर्म कर पाएंगे आप इन दोनों कैपेसिटरों को, क्योंकि ये वोल्टेज भी अगर ड्रॉप होगा तो भी आपकी हीटिंग में प्रॉब्लम आएगी, ये वोल्ट ये वाला ड्रॉप होगा तो भी हीटिंग में समस्या आएगी। इसलिए दोनों कैपेसिटर को चेक करने का तरीका है कि इनको आप रिमूव करके इसके नीचे से फट जाते हैं ये, तो नीचे से कोई डैमेज फटा तो नहीं है, वो सब आपको यहाँ पे चेक करने होते हैं।
तो यहाँ पे ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ, ज़्यादा लंबी ना हो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना, और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड वीडियो मेरे चैनल में आपको हमेशा मिलती रहेंगी, जिससे आप कुछ ना कुछ सीख करके बहुत कुछ सीख सकते हैं दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।